छोटे किसामों की परिशानियों से हर कोई परिचित है समय समय पर उनके सरसक्तिकंड की माग भी उठी है हमारे आधनिया शरत्मार जी और कॉंग्रेस के बेरे हर किसी ने हर सरकार्ण कुर्शी सुधारों की वकालत की है कोई पीशे नहीं है क्योंकि हर एक को लगता है कर पाए ने कर पाए अलग बात लेकिन होना चाहिए यह बात हर एक की निकली हुई है और आज नहीं जब भी जहांते समने की हुई है और सरद्राव जी ने तो अभी एक बयान भी दिया कि मैं सुधारों के पक्ष में हूँ ठीक है पद्ददी के समन में उनको में सवाल है लेकि सुधारों का विरोध ने किया है और इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें इस विशे में हमारे साथ ही सिमान सिंधिया जी ने बहुत इच्छे डंग से कई पहलूओं पर इस कानून को लेकर के यहां पर यह सारी बाते पिछले देवदशक से लगातार चलते हैं हर फ़र्म में चली ऐसा नहीं है कि कोई हमारे गाड़े के बाग में हर ने कहां और हर को लगा है कि अब समय आगाया हो जाए अब समय आगाया यह ठीक है फुर्स्टू कौमा कोई इधर उधर हो सकता है कोई यह दावा नहीं कर सकता है कि हमारे समय की सोच बहुत ही बढ़िया थी मैं भी दावा नहीं कर सकता हूं कि हमारे समय की सोच बढ़िया है दस साल के बा प्रगति कहां होती है और इसलिए लेकिन मैं हरान हूं अचानक यूटन ले लिया ऐसा क्यों ठीक है आप आंदोलन के मुद्धों को ले करके इस सरकार को घेर लेते हैं लेकिन साथ साथ किसानों को भी कहते हैं कि भाई बढ़ला बहुत ज़रूरी है बहुत साल हो गए अब न ज़र जाते हैं लेकिन जो यह सब कर रहे हैं अच्छा है आदरनिय दोटर मनमोन सींग की हम अधूद है मैं उनी का एक खोर्ट पढ़ना चाहता हूं हो सकता है जो यूटन कर रहे है है वो मेरी बात माने या न माने मनमोन सींग जी की तू बात because of the whole marketing regime set up in the 1930s which prevent our farmers from selling their produce where they get the highest rate of return. It is our intention to remove it is our intention to remove all those handicaps which come in the way of India रियलाइजिंग इस वास पोटेंशल एज वन लार्ज कॉमन मार्केट यह आधर ने मनमोन सिंग्जी का आधर ने मनमोन सिंग्जी ने किसान को उपज बेचने की आधादी दिलाने भारत को एक कृशी बजार दिलाने कि शमयन में अपना इरादा व्यक्त किया था और वो कामंकर है और मुझे आप लोगों को घर्व होना चाहिए कि देखे मनमोन सिंग्जी ने कहा था वो मोदी को करना पड़ रहा था घर्व है किजिए प्रीज प्रीज और मजा यह है कि जो लोग प्रीटिकल बयान बाजिव करते हैं उचल उचल करके उनके राज्यों में भी जब उनको मुकाविगा है इसी मेंसे आधा आजूरा कुछन कुछ किया ही किया है हर किसी ने यहां जो विरोध में दल है उनकी भी जहां सरकारे हैं वहां आधा अधूरा कुछन कुछ तो किया ही है, उनको भी मालूम है, रास्ते के दास्तों तो यह है, और मैंने देखा इस चर्चा में लोग का जो स्पिरिट है, उस पर किसी की जर्चा नहीं हुए, ठीका ठीक नहीं था, जल्दी कर दिया, इसको नहीं पूछा, यह रहता ह है, वो तो परिवार में शादी होती है, तो भी फूफी नारा जो करके कह दिये, मुझे कहां बुला है, वो तो रहता है, इतना बड़ा बड़ा परिवार है तो रहता ही है, हम कुछ और बातों के और भी जान दे, अब देखिये, दुद उतपादन, किसी बंधनों बड़ा हूआ नहीं है, न पर शुपालक में बंदो बंदा हूआ है, न दूद बंदन बंदा हूआ, लेकिन मजा देखिए, दूद के खषीत्र में, या तो प्राफेट या कोपरेट, दोनों ने ऐसी बड़ी मजबूद चेन बनाई है, दोनों मिलकर के इस क काल में नहीं बना है आप भी इसका घर्व कर सकते हैं मेरे काल से पहले बना हुआ हमें घर्व करना चाहिए प्फल सब्जी से जुड़े वैसाय में ज्यादातर बाजारों का सीधा संपर रहता है बाजारों के दखल हट गई है इसका लाब बिन रहा है क्या ड़ी वाले शफल सब्जी घरणे वाले उद्यमी प्रशी पालो की किसान क्या जमीन पर कब जाता है हमारे देश में डेरी उद्योग का योगदान कि कृशी अरते वह भंसता के कूल मुल्य में 28 प्रतिशत से भी ज्यादा है यानि इतना बड़ा हम agriculture की चर्चाएं करते हैं इस पहलू को हम भूल जाते हैं 28% contribution है और करीब करीब आठ लाग करोड रुपियों का कारोबार है जितने रुपिय का दूद होता है उसका मुल्य अनाज और डाल दोनों मिला ले तो उससे ज़्यादा है हम कभी इस तर्फ जद देखते ही नहीं है पशुपालतों को पूरी आज़ादी अनाज और डाल पैदा करने वाले छोटे और सिमान किसानों को जैसे पशुपालत को आज़ादी मिली है इनको आज़ादी क्यों नहीं मिलने चाहिए और इन सवालों के जबाब हम ढूंडेंगे तो हम सही रास्ते पर चलेंगे आदनिय सभाबती जी ये बात सही है जैसा हम लोगों की स्वभाव रहाए घर में भी थोड़ा सा भी परिवर्तन करना हो तो घर में भी एक तनाव शुरूद चेर यहां के और रोकी टेबली यहा है स्वाभाविक मानता हूं कि जब भी कोई नई चीज आती है तो थोड़ा बहुत पुरहता ही है हमारी हाँ कोई कि असंजम असामन्जस की स्थिती भी रहती है लेकिन ज़रा वो दिन याद किजिए जब हरित करांति की बाते होती थी हरित करांति के समय जो कुरुशी सुधार हुए तब भी जो आशंकाय हुई जो अंदोलन हुई ये वैल डॉक्युमेंटेड है और ये देखने जैसा है कुरुशी सुधार के लिए सक्त फैसले लेने के उस दौर में सास्त्री जी का हाल ये था कि अपने साथियों में से कोई क्रशी मंत्री बनने को त्यार नहीं होता था क्योंकि लगता था कि ये ऐसा है कि हाथ जल जाएंगे और किशान नाराज हो जाएंगे तो फिरी तो राजनीती समात्त हो जाएगे ये सास्त्री जी के समय की घटना है और अंत्वै शात्री जी को सी सुब्रमन्यम जी को कृषी मंत्री बनाना पड़ा था और उन्होंने रिफॉर्म्स की बाते की योजन आयोग ने भी उसका विरोध किया था मज़ा देखिए ओजन आयोग ने भी विरोध किया था वित्त मंत्राले सहित्पुरी केमिनेट के अंदर भी विरोध का स्वर उठा था लेकिन देश की भलाई के लिए सास्त्री जी आगे बढ़े और लेप पार्टी जो आज भाषा बोलते हैं वो ही उसमय बोलते थे वो यह अमेरिका के इशारे पर सास्त्री जी एकर रहे हैं अमेरिका के इशारे पर कॉंग्रेस ये कर रही है तो वो पहले आपके बहुत का अज भाषा बोलते हैं वो उस समय भी उन्होंने यही भाषा बोली थी क्रूसी सुधारों को छोटे किशानों को बरबाद करने वाला बताया गया था देश भर में हजारों प्रदर्शन आविजी दुए थे बड़ा मुमन चला था इसी बाहूल में भी लाग बादू सास्त्री जी और उसके बाद के सरकार जो करती रही उसी का परिणाम है कि जो हम कभी पियल 480 मंगवा करके खाते थे अधेश अपने किसान ने अपनी मिट्टी से पादा की चीजे को खाते